बस अब बहुत हो गया, अब पढ़ाई लिखाई बंद कर दो, सिर्फ रिवाइज़ करो, सिर्फ दो दिन बचा हुआ है, इसीलिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। बिल्कुल रिवाइज रिकॉर्डेड के तौर पर, बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। ऐसा आपके LABOUR INSPECTOR में पर्यावरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। अब बस बहुत हुआ, अब LABOUR INSPECTOR की तैयारी करना बंद करो, अब सिर्फ रिवाइज़ करो। क्या करोगे? रिवाइज़ करो, क्योंकि आपके पास दो दिन बचा हुआ है। देखिए चौबीस जून को एग्ज़ाम है दोपहर दो बजे। मैं इसलिए रिवीजन करा रहा हूँ कि अब पढ़ाई करना बंद कर दो, कोई मतलब नहीं पढ़ाई करने से, ठीक है। अब बिल्कुल रिवाइज़ करके जाइएगा। पर्यावरण से क्वेश्चन देखेंगे, पर्यावरण का LABOUR INSPECTOR में एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो देखिए ले-, LABOUR INSPECTOR दो हज़ार अट्ठारह में पूछा गया है, दो हज़ार अट्ठारह में पूछा गया है। ओल्ड क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूँ, साथ ही दो हज़ार अट्ठारह का दो हज़ार चौदह में जो एग्ज़ाम हुआ है, साथ ही कुछ रिलेटिव क्वेश्चन लेकर आया हूँ पर्यावरण से संबंधित, जो कि आपके LABOUR INSPECTOR यानी कि सहायक श्रम पदाधिकारी श्रम निरीक्षक की भर्ती में एग्जाम में पर्यावरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं पर्यावरण से, जो कि आपके आगामी एग्जाम LABOUR INSPECTOR के लिए खासतौर पर वीडियो लेकर आया हूँ, बिल्कुल सेलेक्टेड क्वेश्चन है ना। तो पढ़ाई बंद करो, क्या करोगे? पढ़ाई बंद करो, रिवाइज़ करो। आप रिवाइज़ करो, एक बार रिवाइज़ करके जाइएगा, ऐसे ही आपके एग्ज़ाम में बिल्कुल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका कि निम्नलिखित बहुलक पॉलीमर के मध्य कौन सा एक जैव क्षयी पाया जाता है। आप लोग कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा, इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। आप लोग कमेंट करके आंसर बताते जाइएगा, तब तक मैं आपको आंसर टिक कराते जाऊंगा, ठीक है। तो चलिए, अगर कहीं पर आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो निम्नलिखित बहुलक, बहुलक जो होता है ना आपका पॉलीमर के मध्य कौन सा एक जैव क्षयी पाया जाता है, तो आपका पा-, पॉलीथीन, पॉलीस्टाइरीन, टेरिलीन या पीवीसी, तो इसका आंसर बिल्कुल सी होगा। उसी प्रकार सेकंड है, मुख्य प्रदूषक फ्लाई एश को उत्पन्न करता है, तो सीमेंट उद्योग, लोहा एवं इस्पात उद्योग, चमड़ा उद्योग या फिर थर्मल पावर प्लांट, तो इसका आंसर भी बिल्कुल सी होगा। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि पहला आपका आंसर में दिया गया था, तो मुख्य प्रदूषक यानी कि जो फ्लाई एश उत्पन्न करता है ना, थर्मल पावर प्लांट में उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राज्य के किस स्थान पर, अभी देखिए हाल ही में जो राज्य के कौन से स्थान है जहां जैव विविधता का पार्क का निर्माण किया जाएगा, आपका हो जाएगा मैन पार्ट आंसर डी, ठीक है। अम्ल वर्षा के बारे में बात करते हैं तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, अम्ल वर्षा वाला जो आपके पर्यावरण से संबंधित है। अम्ल वर्षा जल के पीएच जो मान होता है, है ना, अम्ल वर्षा का पूछा गया तो ऑप्शन ए हो जाएगा तीन दशमलव पाँच से आपका पाँच दशमलव छः, ये आपका आंसर होगा, इसको ध्यान से समझिएगा। साथ ही देखिए जो अम्ल वर्षा मतलब वर्ष ये जो पीएच मान होता है क्या होता है, तो इसको मैं डिटेल से बताने वाला हूँ, देखिए ध्यान से समझिएगा। मान लीजिएगा एक पीएच मान को हम इस तरह से निकालते हैं, तो देखिए जो अम्ल वर्षक पीएच मान, अगर ये आपका ये हो गया सात, जो कि आपका उदासीन है, ठीक है। अगर सात से अधिक होता है तो ये आपका हो जाएगा क्षारीय, ठीक है, क्या होगा? क्षारीय। अगर सात से कम होता है तो यह क्या आपका हो जाएगा? अम्ल। अगर सात होगा मीडियम तो आपका हो जाएगा उदासीन, ठीक है। यही आपका पीएच मान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संसद द्वारा भारत में जैव विविधता एक्ट कब पारित किया गया था? आपके Labour Inspector एग्जाम 2018 में पूछा गया है। मैं Labour Inspector की क्लास लेकर आया हूँ, बिल्कुल रिवाइज करके जाइए, क्या पता आपके एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अब इधर पढ़ाई करना बंद कर दीजिएगा, मात्र दो दिन बचा हुआ है, अब रिवाइज कीजिएगा जितना हो सके बिल्कुल रिवाइज कीजिएगा। ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिए गए, जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। अभी हाल ही में जस्ट मैं आपको एक वीडियो अपलोड किया हूँ जिसमें भारत की अर्थव्यवस्था प्लस छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था से बिल्कुल बजट से संबंधित, यानी कि बिल्कुल रिवाइसेस क्लास कराया हूँ। वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे दिया है, जाके जल्दी देख लीजिएगा, ठीक है, या फिर वीडियो के अंत में दे, देख सकते हैं, ठीक है। देखिए इसका मैं आपको बताना चाहूँगा, संसद द्वारा भारत में जैव विविधता एक्ट कब पारित किया गया है, अगर आप लोग को भी मालूम है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ छियानवे, ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे, या वर्ष दो हज़ार दो में, या वर्ष दो हज़ार छः में। तो इसका आंसर बिल्कुल सी होगा, वर्ष दो हज़ार दो में। चलिए नेक्स्ट है कि जब नदी में अत्यधिक मात्रा में सीवेज छोड़ा जाता है, क्या छोड़ा जाता है? सीवेज, तो उसका बीओडी क्या हो जाएगा? एग्जाम 2014 में पूछा गया है Labour Inspector का, तो इसका आंसर ये हो जाएगा आपका लीवेज बढ़ जाएगा, ठीक है, इसका आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाइट्रस ऑक्साइड गैस का प्राकृतिक स्रोत क्या है? क्या है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। मरुस्थलीय मिट्टियाँ, शीतकटिबंधीय मिट्टियाँ, या शीतोष्ण कटिबंधीय मिट्टियाँ, या ऑप्शन डी हो जाएगा उष्ण कटिबंधीय मिट्टियाँ। तो इसका आंसर बिल्कुल डी होगा, उष्ण कटिबंधीय मिट्टियाँ। उसके बाद है ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाले घरेलू उपकरण कौन से हैं? क्या पूछा गया एक बार फिर से, ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाले घरेलू उपकरण पूछा गया ना, याद रखना घरेलू उपकरण पूछा गया है। तो ये कंप्यूटर होगा, टेलीविज़न, कूलर या एयर कंडीशन। तो इसका आंसर बिल्कुल सी होगा, एयर कंडीशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ओजोन परत, ये तो आपको करा चुका हूँ ना। चलिए नेक्स्ट है कि कौन सा मृदा में उपस्थित रहने वाला स्वतंत्र नाइट्रोजन यौगिकरण करने वाला एक बैक्टीरिया है? तो इसका आंसर बिल्कुल ए होगा, एजिटोबैक्टर, ठीक है। आप लोग को मालूम होगा आंसर, आप लोग फटाफट कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि जैव भार का उल्टा पिरामिड, याद रखना जो जैव भार का उल्टा पिरामिड, ये मान लीजिएगा एक पिरामिड उल्टा बन गया, ठीक है। तो जैव भाग का उल्टा पिरामिड किस पारिस्थितिक तंत्र को विशेषता करता है? ये जो आपका पिरामिड का जो विशेषता है ना, ये इस प्रकार जल है तो ये आपका समुद्र है, ठीक है, जो महासागर है उसी में पारिस्थितिक तंत्र बनता है, जो मछलियाँ वहाँ पर निवेश करती है, ये स्थान करती है, ना कि यहाँ पर मरुस्थल में। अगर मछली देखिए जो जय भाग का जो उल्टा पिरामिड होगा, ये वाला जो भाग है उल्टा पिरामिड होगा, वो किस पारिस्थितिक तंत्र की विशेषता बताएगा? मरुस्थल का थोड़ी नहीं बताएगा, ना कि डेल्टा बताएगा, ठीक है। तो इसका आंसर महासागर या फिर डेल्टा आप लोग कौन सा है कमेंट करके बताइएगा। मेरे हिसाब से महासागर लिया हूँ मैं। जापान में मिनीमाता रोग जल किसके प्रदूषण से हुआ था? आपका Labour Inspector एग्जाम 2014 में पूछा गया है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा कि जापान में मिनीमाता रोग जल से किस प्रदूषण से हुआ था, तो ये आपका आंसर हो जाएगा पारा, ठीक है। इसके बाद है कि निम्न में से क्या सही है, क्या सही है चलिए पढ़ के देखते हैं। 5 जून 1972 को स्टॉकहोम में मानव पर्यावरण संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जिसमें भारत ने भी भाग लिया था, बिल्कुल सही है। दूसरा है कि उन्नीस सौ चौरासी के भोपाल गैस रिसाव के बाद भारत में यानी कि उन्नीस सौ छियासी पर्यावरण संरक्षण का अधिनियम बनाया था, बिल्कुल सही है। पर्यावरण से संबंधित ये भारत का पहला कानून था, गलत है, पहला कानून हो ही नहीं सकता। तो इसका आंसर पहला और दूसरा यानी कि ऑप्शन ए होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि पंद्रहवा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्थापना कब की गई है? तो आप सभी के लिए क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा। जो राष्ट्रीय हरित अधिकरण की जी स्थापना की गई थी कब की गई थी? 18 अक्टूबर 2010, 5 सितंबर 2009 या 2 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे या 1 अगस्त 2012। तो आप सभी को इसका आंसर बताना होगा, क्योंकि मैं इसका आंसर अब मैं छोड़ रहा हूँ ना, इसका आंसर आपको मैं नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि आप लोग अब रिवाइज कर रहे हैं ना, आप लोग इसका आंसर बताओ अब, ठीक है। आप सभी के लिए क्वेश्चन, आप सभी इसका, सभी लोग जितने भी मेरे चैनल को देख रहे हैं, जो भी हमारे चैनल पर जुड़े हैं, वो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा, ए बी सी या डी, ठीक है। नेक्स्ट है, पर्यावरण न्यायाधिकरण स्थापित करने वाला भारत दुनिया में कौन सा नंबर पर है? ये आपका तीसरा है। कौन सा है? तीसरा। याद रखना कि पर्यावरण न्यायाधिकरण स्थापित करने वाला भारत का दुनिया का कौन सा नंबर पर है? तीसरा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट और है इसके बाद। चलिए इसलिए आप लोग कमेंट करके बताइएगा क्या आएगा इसका आंसर, क्या होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। स्टॉकहोम सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर, वीना सम्मेलन उन्नीस सौ बयानवे, रियो सम्मेलन आपका हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी और क्योटो प्रोटोकॉल हो जाएगा उन्नीस सौ संतानवे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, पहला का तीसरा होना चाहिए, पहला का तीसरा पार्ट। चलिए तो आप लोग जरूरी मिलाइए, पहला का तीसरा पार्ट होना चाहिए, पहला का उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है। उसी प्रकार आपका हो जाएगा बी का फर्स्ट, ठीक, उसके बाद तीसरा का फोर और चौथा का आपका हो जाएगा उन्नीस सौ संतानवे, जो आपके आंसर ये वाला मिल रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कौन सी वैश्विक संधि, ऐसा कौन सा वैश्विक संधि है जो हरित गृह गैसों का उत्सर्जन पर बाध्यकारी परिसीमित तय करती है? इसका आंसर क्योटो प्रोटोकॉल होगा। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। निम्नलिखित कौन सा सही सुनियमित नहीं है पूछा गया तो विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को, ये भी सही है। तंबाकू निषेध दिवस पाँच मई को नहीं मनाया जाता, इकतीस मई को मनाया जाता है, ठीक है। जो तंबाकू निषेध दिवस है इकतीस मई को मनाया जाता है। और ओजोन दिवस सोलह सितंबर, तो इसका आंसर सी होगा, ठीक है, सुमेलित नहीं है। चलिए पृथ्वी सम्मेलन फाइव कब आयोजित किया गया था? तो आपका उन्नीस सौ संतानवे आएगा, ठीक है। स्मॉग ऐसे स्थानों का सामान्य प्रदूषक होता है, आपका Labour Inspector 2014 में पूछा गया है। तो वायु में एसओ की मात्रा अधिक होती है, ठीक है, वायु में जो होती है एसओ की मात्रा अधिक होती है। तो देखिए ये आपका टोटल 21 क्वेश्चन लेकर आया था पर्यावरण से संबंधित, ठीक है। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ऐसे ही एक दिन और बचा है ना, एक दिन Labour Inspector के एग्जाम और बचा है, एक से दो दिन बचा होगा। तो आप लोग ऐसी और वीडियो ले देखना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो को लाइक कीजिएगा, SUBSCRIBE कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।